साथियों, हर हर महादेव। आज मैं गोस्वामी तुलसीदास जी द्वारा रचित रुद्राष्टकम का तीसरा श्लोक लेकर आपके समक्ष उपस्थित हूँ। तत्काल प्रभावी और तत्काल फल देने वाला यदि कोई साधन है तो भगवान शंकर की प्रार्थना का रुद्राष्टकम। आज मैं तीसरा श्लोक ले रहा हूँ। आपने दो श्लोक देखे, सुने, मुझे उम्मीद है आपने याद भी कर लिए होंगे। आज तीसरे श्लोक में आते हैं। तुषाराद्रि संकाश गौरम गंभीरम मनोभूति कोटि प्रभा श्री शरीरम स्फुरन मौल कल्लोलिनी चारु गंगा लसद भाल बालेंदु कंठे भुजंगा। आइए अर्थ पर बात करते हैं। तुषाराद्रि, तुषार आद्रि, आद्रि जाड़ा होता है, तुषार पाला, बर्फ, ठंडक, शीतलता कहाँ विद्यमान है, कहाँ उसका आदि स्थल है? हिमालय हो गया ना। तुषाराद्रि संकाश, अरे हिमालय के समान, आकाश और हिमालय के समान जो है तुषाराद्रि संकाश गौरम, हिमालय के समान, हिमालय में छाई हुई बर्फ के समान सुंदर, गौरम गौरवर्ण वाले। साथियों को बता दें आपको, भगवान शंकर को हम नीलकंठ कह दिया करते हैं विषपान करने के बाद, और काल्पनिक चित्र एक बना लिया करते हैं सांवले रंग का। वास्तविकता यह है कि भगवान शिव अपूर्व सुंदर, दिव्य सुंदर, सभी देवताओं में सर्वश्रेष्ठ है। आपने वो श्लोक सबने याद है, सबको याद है, सबने पढ़ा है ना, कर्पूर गौरम करुणावतारम। ये कर्पूर गौरम शब्द जो आया, कपूर के समान गौर वर्ण वाले। यहाँ कपूर है, यहाँ वो कहते हैं तुषाराद्रि संकाश गौरम गंभीरम। उधर कपूर भी सफेद रंग का होता है, बर्फ भी उसी रंग की होती है, हिमालय में छाई हुई बर्फ के समान सुंदर। और तुषाराद्रि संकाश गौरम गंभीरम, गंभीर हैं आप, आपके अंदर सब कुछ समाया हुआ है, आवश्यकता पड़ने पर आप विषपान कर लेते हैं, मदद करने पर लोगों के लिए सर्वस्व समर्पित कर दिया करते हैं। तैतीस करोड़ देवता आपके समक्ष प्रार्थना किया करते हैं, धरती के जड़ चेतन सभी आपकी विनम्रता से निवेदन करते हैं, उनके सारे दुखों को आप दूर कर देते हैं, मोक्ष को प्रदान कर देते हैं। पहला चरण तुषाराद्रि संकाश गौरम गंभीरम, अर्थात हिमालय के समान, हिमाचल के समान, हिमाचल प्रांत की बात नहीं कर रहा हूं, हिम अचल, जहां बर्फ अचल रूप से जमी हुई है। हिमा तुषाराद्रि संकाश गौरम गंभीरम, उतने हिमालय के समान गौर वर्ण वाले गंभीर, तुषाराद्रि संकाश गौरम गंभीरम, अरे मनोभूति कोटि प्रभा श्री शरीरम, मनोभूति मन को अभूत करने वाला, मनमथ मन को चलायमान बनाने वाला, मन को तमाम प्रकार की भावनाओं से प्रेरित करने वाला कौन? कामदेव। मनोभूति कोट, अरे करोड़ों कामदेव के समान, एक ही बात कौन कहे, एक कामदेव तो सारे जग को हिला कर रख देता है, अरे आप तो करोड़ों कामदेव की मनोभूति कोटि प्रभा श्री शरीरम, करोड़ों कामदेव की ज्योति और शोभा सुंदरता को लिए हुए आप विद्यमान हैं। कामदेव भी आपके आगे केवल हाथ जोड़कर गिड़गिड़ाता ही तो है। कहानी सुनी होगी ना, जब कामदेव शंकर जी की तपस्या को भंग करने गया था, तब शिव तीसर नयन उघारा, अचितवत काम भयहु जरी छारा। ये स्थिति थी। कामदेव को भस्म करने वाले हैं आप, तो करोड़ों कामदेवों की सुंदरता, मनोभूति कोटि प्रभा श्री शरीरम, आपके शरीर में करोड़ों कामदेव की सुंदरता विद्यमान है। और क्या है तीसरी लाइन है, स्फुरन मौल कल्लोलिनी चारु गंगा, स्फुरन मौली, स्फुरित करती हुई, कंपन करती हुई गंगा देव नदी भी आपकी जटाओं पर सुशोभित है। कहानी पता ही होगी, जब भगीरथ जी गंगा को लाए थे, भगवान शिव ने ही संभाल था उनको अपने ऊपर, उनकी जटाओं में विद्यमान हुई थी गंगा। स्फुरन मौली कल्लोलिनी चारु गंगा। और चौथी लाइन में कहते हैं, अरे लसद भाल बालेंदु कंठे भुजंगा। आप पढ़ते तो हैं इस श्लोक को, शायद अर्थ नहीं पता होगा। लसत शोभायमान है, अच्छा लग रहा है, क्या चीज कहां पर? लसद भाल, भाल माने मस्तक, उनके मस्तक पर क्या शोभायमान है? बालेंदु। तमाम लोग हमारे विद्यार्थी और साथी बालेंदु नहीं समझ पाते होंगे क्या है। अरे भाई संधि विच्छेद कर दीजिए, मैं अक्सर कहता हूं जब कोई दिक्कत हो शब्दों को तोड़िए, अर्थ निकल आएगा। बालेंदु, बाल धन इंदु, आज के बच्चे तो बाल प्लस इंदु कह देंगे, तो बालेंदु, बाल माने बच्चा, इंदु माने चंद्रमा। अब बच्चा चंद्रमा कौन है? चंद्रमा सबसे छोटा कब होता है? द्विज का चांद, द्वितीया का चांद, जो बड़ा पवित्र होता है, किसी भी धर्म के लिए हो, जिसमें श्रद्धा है, सम्मान है। वो चंद्रमा आपके मस्तक पर लसत भाल बालेंदु, आपके मस्तक पर, आपके ललाट पर दूज का चांद, पवित्रता का चांद, लोगों की मनोइच्छा कामना पूर्ण करने वाला चांद विद्यमान है। लसद भाल बालेंदु। और अब नीचे उतरते हैं, बोले कंठे भुजंगा, और कंठ में, गले में आपके सर्पों की माला या सर्प विद्यमान है। ऐसा है आपका स्वरूप। एक तरफ कामदेव की सुंदरता है, सर्प विद्यमान है, शीतलता है, बर्फ के समान ठंडक है। ऐसे भगवान शंकर जी हर हर महादेव जो कैलाशवासी हैं, जो काशी के निवासी हैं, जन जन के रक्षक हैं, उन्हें मैं बारंबार प्रणाम करता हूँ, नमस्कार करता हूँ। हर हर महादेव।